हमारे वीडियोस में दो तरह के कमेंट्स बहुत आते हैं। कई लोग हमारे वीडियोस देख के कहते हैं कि आप लोग बहुत creative हैं और कई लोग हमारा काम देख के कहते हैं कि आप लोग लकी हैं कि ये काम कर पा रहे हैं। अब क्रिएटिविटी का तो फिर भी कई लोग पूछ लेते हैं कि हम creative कैसे बने, पर लकी का लोगों को लगता है या तो आप लकी पैदा होते हैं या नहीं। पर देखिए, क्रिएटिविटी भी और लकी होना भी दोनों चीज़ें सीखी जा सकती हैं। पहले क्रिएटिविटी की बात करते हैं। अब हम लोग जब बैल पकड़ने जाते हैं तो अक्सर एक समस्या आती है कि हमारे स्टाफ को खतरा होने के साथ-साथ अगर बैल ट्रैफिक में भाग जाए तो सड़क दुर्घटना होने की भी संभावना रहती है। उस दिन यही हुआ, मैं, जो और दौलत राम जी पालमपुर जा रहे थे। अब हमें रास्ते में एक बैल दिखा जिसके मुंह पे रस्सी बंधी हुई थी और वो इतनी टाइट थी कि उसका मांस काटते हुए अंदर तक घुस गई थी। अब मैंने और दौलत राम जी ने उसको पकड़ने की कोशिश करी तो वो ट्रैफिक में भागा। तो फिर हमने साहिल को फोटो भी भेज दी, लोकेशन भी भेज दी और कहा कि भैया तुम लोग थोड़े लोगों के साथ आ जाना और घेरा बना के इसको पकड़ लेना और साथ ही साथ ब्लो डार्ट भी लेते आना। जी हाँ, ये वही creative सॉल्यूशन है जिसकी मदद से हम होपफुली और एग्रेसिव जानवरों को कम से कम रिस्क के साथ पकड़ पाएंगे। अब वैसे तो डार्ट गन्स जो हैं सिर्फ वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट के पास होती हैं, वेटनरी के पास नहीं। पर जब डीएफओ कृष्ण कुमार जी के पास बारी-बारी वेटनरी डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट आती रही तो उन्होंने विजय कुमार जी के साथ मिलके ये डेवलप किया। अब समस्या ये आई कि डार्ट गन के लिए लाइसेंस चाहिए होता है, तो उन्होंने इसको इस तरह बनाया कि ये डार्ट गन नहीं, प्रेशराइज्ड ब्लो डार्ट पाइप है। तो क्रिएटिविटी के लिए सबसे पहले तो आपको चाहिए एक ज़रूरत, क्योंकि ज़रूरत ही आविष्कार की जननी है। फिर आपको चाहिए कंस्ट्रेंट्स, यानी कि एक दायरे में रह के आपको काम करना है और उस दायरे की वजह से आपकी क्रिएटिविटी और निखर के आती है। अब देखिए ना, हमारे देश में तो ही तो इतने सही सही जुगाड़ निकल के आते हैं, क्योंकि पैसा, संसाधन, समाज, परिवार, सरकार, इस सब के दायरे में रह के आपको समस्याओं को सुलझाना होता है। खैर, इन लोगों को ब्लो डार्ट यूज करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, बैल ने खुद ही सरेंडर कर दिया। इस बैल की जो कहानी है उस पर हम वीडियो बना के इस हफ्ते डालेंगे, आप इसका नाम सुझाइएगा ताकि वही नाम हम उस वीडियो में इस्तेमाल कर सकें। अब क्रिएटिविटी की तीसरी ज़रूरत है रॉ मटेरियल, क्योंकि देखिए आपकी प्रोसेस चाहे जितनी मर्जी बढ़िया हो, आपका जो आउटपुट है वो आपके इनपुट के रॉ मटेरियल की क्वालिटी और क्वांटिटी पे निर्भर करेगा। इनपुट आउटपुट से ध्यान आया कि अभी-अभी हमने भूसे का पूरा एक ट्रक खरीदा है, तो thank you आप सबको जो हमें इतना सपोर्ट करते हैं। अब देखिए, animal welfare का 50% हिस्सा तो यही है, जानवरों को खाना खिलाना और फिर उनके आउटपुट की सफाई करना। अब जो लोग ये बात समझते हैं ना, वही यहाँ पे एज वॉलंटियर्स कामयाब हैं, जैसे स्मृति, मनीष और जय। तो आपकी क्रिएटिविटी का रॉ मटेरियल इस बात पे निर्भर करता है कि आप क्या, कितना और कितने ध्यान से सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं या देख रहे हैं, क्योंकि जब हम किसी चीज़ पे ध्यान देते हैं तो हमारे दिमाग में वो रजिस्टर हो जाती है। जब वो रजिस्टर हो जाती है तो ज़रूरत पड़ने पे जिस संदर्भ में हमने उसको जाना है उसके परे भी हम उसको इस्तेमाल कर पाते हैं। तो अगर मोटे शब्दों में कहूँ तो कहीं की बात कहीं से जोड़ना। एक परफेक्ट तो नहीं, आपको छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ। हमारे यहाँ तेंजिन जी सरा से तीन मुर्गे मुर्गियों को रेस्क्यू करके लाए। अब हमारे पास यहाँ पे एक छोटी सी समस्या थी। लोग हमें कह रहे थे कि आप हमेशा हिंदू नाम रखते हैं, आप कभी सिख नाम, मुस्लिम नाम, ईसाई नाम नहीं रखते। तो अब मुझे बचपन की एक फिल्म याद थी अमर अकबर एंथोनी, जिसमें सभी धर्मों के बीच में प्रेम का एक मैसेज था। तो हमने उसी से इंस्पायर होकर इनका नाम रखा अमरप्रीत, अकबर और एंथनी। अमिताभ बच्चन जी की जो एक और फिल्म है उससे इंस्पायर होकर रोहित चौरसिया जी ने German Shephard का नाम डॉन रखा है। Chambi से जो डॉग आया था जिसके पैर में सुअर पकड़ने वाला शिकंजा फंस गया था, उसको क्योंकि हमें पकड़ने में काफ़ी मशक्क़त लगी थी, हमने उसका नाम विजय माल्या रखा है। बस फ़र्क यही है कि ये पकड़ा गया है और विजय जी को पकड़ने के प्रयास अभी जारी हैं। कुठमा से नरेंद्र सिंह जी ने हमें एक डॉग के बारे में फ़ोन किया जिसके पीनस पे पिछले एक साल से ट्यूमर है। हम गए, वो थोड़ा एग्रेसिव था पर फिर भी पकड़ में आ गया। अब हमारी टेलीग्राम कम्युनिटी के सजेशन पे हमने इसका नाम स्नूप डॉग रखा है। फिर सौरभ जी ने हमें ज्वाली से फ़ोन किया क्योंकि उन्हें एक पपी मिला जिसकी सड़क दुर्घटना में चोट लग गई थी। अब उनके परिवार ने उस पपी का काफ़ी ध्यान रखा, फिर भी उस पपी को चलने में अभी तक तकलीफ हो रही थी। वो उसको यहाँ ले आए और इसका इलाज यहाँ पे अब जारी है। इसके लिए आप लोग कोई अच्छा सा नाम सुझाइएगा। तो क्रिएटिविटी की इस रेसिपी के लिए जो आखिरी चीज़ चाहिए वो है समय। देखिए, जैसे हमें दाल बनानी होती है तो दाल, मसाले, सब्जी, तड़का, ये सब हम मिक्स करके धीमी आंच पे पकने के लिए छोड़ देते हैं। इसी तरह क्रिएटिविटी के लिए हमें जो अपनी समस्या है, जो हमारे कंस्ट्रेंट्स हैं, जो हमारा रॉ मटेरियल है, इस पे काम करने के लिए हमारे माइंड को समय चाहिए। तो शरीर चाहे आपका व्यस्त हो, पर मेट्रो में आप ट्रैवल कर रहे हैं या खेत में आप काम कर रहे हैं या आप बर्तन धो रहे हैं, आपका सबकॉन्शियस माइंड इस पे काम करता रहेगा। शर्त सिर्फ ये है कि आप अपने माइंड को ऑक्यूपाई ना करें। देखिए, हमारी आदत होती है कि अपने अंदर के खालीपन को भरने के लिए हम टीवी, वीडियो गेम, शराब या बहुत घूमना फिरना, इस सब से अपने आप को डिस्ट्रैक्ट कर लेते हैं, तो हमारे पास समय ही नहीं बचता। खैर, अगर आप अपने समय का सार्थक उपयोग कर रहे हैं तो वो एक बात अलग है। जैसे शीतल जी जो कॉलेज में जाती हैं, उन्होंने इस बिल्ली को रेस्क्यू किया, उन्होंने इसको अपने पास रखा और उन्होंने हमें इस बारे में कॉल कर दिया। ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और चल नहीं पा रही। हमने इसको फ़िलहाल फ्लूइड्स पे तो रखा है, पर इसके चांसेस कोई खासे अच्छे नहीं लग रहे। पर अगर इसकी किस्मत में बचना लिखा होगा तो देर सवेर ये ठीक हो ही जाएगी। पर देखिए, इंसान की किस्मत कुछ हद तक उसके अपने हाथ में होती है। अब मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। गर्मियाँ आ गई हैं और हम भिंडी लगाएंगे।
भिंडी का जो बीज है उसका जर्मिनेशन रेट थोड़ा कम होता है, तो अगर मैं सोचूं कि मैं चार बीज लगाऊं और मैं भिंडी खा लूंगा तो इसके चांसेस बहुत कम हैं, पर अगर मैं बहुत से बीज लगाऊं तो मेरे भिंडी खाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसी तरह हम जितना प्रयास करते हैं उतना हमारे सक्सेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब एक और बात है कि भिंडी का बीज तो मैं समझता हूं, पर मान लीजिए मुझे कुछ लोग मिलते हैं जो कहते हैं देखिए हमारे पास कुछ नायाब सब्जियों के बीज हैं, अगर मैं वो भी लगा लेता हूं और कल को मेरी भिंडी की फसल पूरी फेल हो जाती है तो कम से कम मैं भूखा नहीं मरूंगा। तो इसे कहते हैं अपने कंफर्ट जोन से बाहर जाना, यानी कि जिस चीज़ का आपको पहले से नहीं पता वो भी ट्राई करने से कतराना नहीं। अब देखिए, चाहे मुझे बीज चाहिए या बीज लगाने में मदद चाहिए, मुझे अपने आसपास लोग चाहिए और लोगों से अपने रिश्ते पुख्ता करने के लिए बहुत ज़रूरी है gratitude, यानी कि समय रहते आभार व्यक्त करना। तो मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा छवि जी का, जिन्होंने हमें वॉशिंग मशीन और ड्रायर लेके दिया, अंजलि जी का जिन्होंने फंड रेज करके गन्ने का जूसर लेके दिया, राजीव भैया का जिन्होंने हमें आटे की चक्की दी, और देवेंद्र माली जी का जिन्होंने मुझे सेल्फी स्टिक भेजी। अब ऐसा नहीं है कि इन लोगों की हमसे कोई आभार की अपेक्षा है, पर फिर भी देखिए कोई भी अपना पैसा अपना समय कहीं भी खर्च सकता है। इन लोगों ने हमारे बारे में सोचा, हमारी मदद की और हम चाहते हैं कि इन्हें पता हो कि हम इस बात की बहुत कदर करते हैं। अब देखिए, इंसान ही तो है जो अपना आभार व्यक्त कर सकता है, दूसरे के एफर्ट्स को अप्रिशिएट कर सकता है। अब Binny singh यहाँ पे कितने महीनों तक ठीक होता रहा, जब हमने इसको फाइनली रिलीज कर दिया तो ये हमें thank you थोड़ा ही कह सकता है। तो अगर आप हमारे एफर्ट्स को अप्रिशिएट करते हैं तो प्लीज़ अपने किसी दोस्त को टैग कीजिएगा और ये वीडियो शेयर कीजिएगा। Thank you.